Welcome to Exam_सहपाठी। आज के इस क्लास में हम लोग CTET के paper 2nd में social studies का जो हमारा syllabus है Geography का, ठीक है, उसमें हम लोग आज का जो Topic कर रहे हैं वो है हमारा संसाधन के प्रकार प्राकृतिक और मानव। ठीक, तो आज इस Video में हम लोग क्या कर रहे हैं कि social studies के जो आपके Topic wise आपका syllabus दिया गया है Geography का, History का और Civics का, उसको अलग अलग कवर कर रहे हैं। और ये हम अलग अलग प्लेलिस्ट जो है हमने इसके लिए बना दी है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में जा कर के इसे देख सकते हैं। तो आइए आज वाले Topic को स्टार्ट करते हैं। और इसे हमने theory में इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि जो है आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो अधिकतर जो है सेंटेंस बेस्ड पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको theory का ज्ञान होना ज़रूरी है। अगर आप theory जानते रहेंगे तभी आप in इस तरीके के क्वेश्चंस को सही कर पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसे। जानते हैं कि संसाधन क्या है। तो संसाधन ऐसी वस्तु, देखिए, जो भी प्रत्येक वस्तु है जिसका उपयोग हम अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए करते हैं वो क्या है, संसाधन। जैसे कि जल भी हमारी एक आवश्यकता है, विद्युत भी एक आवश्यकता है, परिवहन के साधन यानी कि जो है ट्रांसपोर्टेशन भी जो है क्या है, एक आवश्यकता है हमारी। खाने के जो भी सामान होता है वो भी हमें आवश्यक होती है, ठीक। तो जिन भी चीज़ों की जो है ज़रूरत पड़ती है हमें अपनी आवश्यकता को पूर्ति करने के लिए, कोई भी चीज़ हमें आवश्यक हो उसकी पूर्ति करने के लिए, तो वो सभी चीज़ क्या है, आपका संसाधन होता है। ओके, किसी वस्तु अथवा पदार्थ की उपयोगिता अथवा प्रयोज्यता, ठीक है, यानी कि उसकी क्या उपयोगिता है, हम उसका क्या उपयोग कर सकते हैं, ठीक है, तो उसी से जो है वो वस्तु क्या बनती है, संसाधन बनती है। तो आपके घर में जो पंखा होता है वो भी क्या है, एक संसाधन ही है, ठीक है ना, क्योंकि वो आपको गर्मी से जो है निजात दिलाता है। तो वो क्या है आपका मानव निर्मित संसाधन, क्योंकि उसको मानव ने बनाया है, ठीक है। और अगर आप जो है पेड़ों की हवा ले रहे हो तो पेड़ क्या हो गए आपके, पेड़ तो आपके प्राकृतिक संसाधन हो गए। तो देखिए दोनों से जो है आपको ठंड का एहसास हो रहा है, लेकिन दोनों जो है आपके अलग-अलग तरीके के संसाधन हैं। वस्तुएं उस समय संसाधन बनती हैं जब उनका कोई मूल्य होता है, ठीक है। अब पेड़ों का भी महत्व है, आप सब जानते हो, और आपके जो है घर में जो पंखा लगा है उसका भी एक महत्व है, ठीक। इसका प्रयोग अथवा उपयोगिता इसे मूल्य प्रदान करते हैं। आप इसका क्या उपयोग करते हो, ठीक है, किस तरह से ये आपके लिए उपयोगी है, इसी की उसी की उसी उपयोगिता की वजह से उसका मूल्य है, ठीक है। अगर आपके लिए कोई चीज़ उपयोगी नहीं है तो आपके लिए उसका कोई वैल्यू भी नहीं होता, ठीक है। तो सभी संसाधन क्या होते हैं, तो सभी संसाधन आपके मूल्यवान होते हैं, चाहे वो प्राकृतिक संसाधन हो या फिर आपके मानव निर्मित संसाधन हो, सभी जो संसाधन होते हैं क्या होते हैं, मूल्यवान होते हैं। कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, जैसे मैंने अभी बताया पंखे का एग्जाम्पल, तो उसको आप क्या करोगे, पैसे दे करके खरीदते हो, उसका आर्थिक मूल्य होता है। जबकि कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता, ठीक है। आपके अपने अपने जो है घर के आसपास आपने पेड़ लगाए हैं तो उसका आपका आर्थिक मूल्य नहीं है, आपने उसको फ्री में उगा लिया है, ठीक है, आपको फ्री में वो हवा दे रहा है।
इस तरह से चीज़ें। उदाहरणार्थ धातुओं का आर्थिक मूल्य होता है। देखिए धातुओं का आर्थिक मूल्य यानी कि मैंने कहा ना पंखे आपके धातुओं से बने हुए हैं, लेकिन एक मनोरम भूदृश्य का आर्थिक मूल्य नहीं होता। अगर आप कहीं पे घूमने जाते हो, बढ़िया पहाड़ और पर्वत दिखते हैं आपको, आपको अच्छा लगता है, तो उसका जो है आपका आर्थिक मूल्य नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि वो प्राकृतिक रूप से वहाँ पे है। कुछ संसाधन समय के साथ आर्थिक रूप से मूल्यवान हो सकते हैं। आपकी दादी के घरेलू नुस्खों का आज कोई वाणिज्यिक मूल्य नहीं है, यानी कि जो आपके दादी के पहले नुस्खे थे, ठीक है ना, वो जो है पहले तो उनका कोई वाणिज्यिक मूल्य नहीं था, लेकिन अगर किसी ने पेटेंट करा लिया, ठीक है, उसको किसी ने पेटेंट करा लिया तो उसके लिए जो है मेडिकल फर्म द्वारा अगर वो बेचे जाने लगा तो उसका आर्थिक रूप से वो मूल्यवान हो जाता है। दादी माँ के नुस्खे जो थे, ठीक है ना, उसको जो है किसी ने पेटेंट करा लिया कि ये मेरे नुस्खे हैं, ठीक है, ये हमने ईजाद किए हुए हैं, तो उसके बाद वो अपना जो है एक ब्रांड बनाकर उसको बेचने लगे, तो वो क्या हो जाता है, आर्थिक रूप से मूल्यवान हो जाता है, ठीक है। पेटेंट क्या होता है, तो पेटेंट देखते हैं क्या है। पेटेंट इसका तात्पर्य किसी विचार या आविष्कार पर अधिकार से है, ठीक है ना। कोई भी जो है आप जैसे कि आपको अभी मैंने बताया दादी के नुस्खे हो गए, उस वो एक विचार ही था, ठीक है, उसमें चीज़ें बताई गई थी किस तरह से करनी चाहिए। अब वो जो है उस पर एकमात्र अधिकार कर लिया गया कि ये हम हमने बनाया है, ठीक है ना, तो वो क्या हो जाता है, वो आपका हो जाता है पेटेंट। समय और प्रौद्योगिकी दो महत्वपूर्ण कारक हैं जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक तो आपका कोई भी जो आपका पदार्थ है उसको संसाधन बनने में क्या लगता है, समय लगता है, और आपको टेक्नोलॉजी की भी ज़रूरत होती है, ठीक है। आपके पास धातु थी, आपने ज़मीन से धातु निकाली एक प्राकृतिक संसाधन के रूप में, अब उससे आपने मेज़ कुर्सियाँ बना ली, पंखे बना लिए, ठीक है, ट्रक बना ली, गाड़ी जी मतलब कि आपके अलग अलग ट्रांसपोर्ट के साधन बना लिए, तो वो आपके पास टेक्नोलॉजी थी इस वजह से बनाया, और समय भी लगता है, ठीक है। तो कोई समय और प्रौद्योगिकी, ये आपको ध्यान रखना है कि किसी भी पदार्थ को संसाधन में परिवर्तित करने के लिए क्या चीज़ महत्वपूर्ण है। तो एक तो आपका समय और दूसरा क्या है, प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी, ओके। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखेंगे क्या, संसाधनों के प्रकार। तो संसाधन आपके प्राकृतिक संसाधन होते हैं, इसके अलावा मानव निर्मित संसाधन होते हैं, और आपके एक मानव संसाधन होता है जो व्यक्ति स्वयं होता है, ठीक है ना। इसके बारे में अभी हम देखते हैं आगे तीनों के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं। तो जो प्राकृतिक संसाधन है ये प्रकृति प्रकृति से प्राप्त होते हैं, ये तो हमने अभी अभी बात की कुछ देर पहले ही, और अधिक संशोधन के बिना उपयोग में लाए जा सकते हैं, यानी कि प्रकृति से जो जिस रूप में प्राप्त होते हैं उसमें ज़्यादा संशोधन की ज़रूरत नहीं है, उसको आप उपयोग में ला सकते हो। इसको हम लोग क्या कहेंगे, प्राकृतिक संसाधन। जैसे आपका वायु एक प्राकृतिक संसाधन है, जल प्राकृतिक संसाधन है, और जो आपकी मिट्टी होती है मृदा, वो भी प्राकृतिक संसाधन है। इसके अलावा खनिज पदार्थ जो होते हैं जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, ठीक है, कोयला पेट्रोलियम सबको थोड़ा थोड़ा सा संशोधन की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। ये सभी क्या है, आपके प्राकृतिक संसाधन है।
प्राकृतिक संसाधनों का वितरण भूभाग, जलवायु, ऊंचाई जैसे अनेक भौतिक कारकों पर निर्भर करता है। यानी कि प्राकृतिक संसाधनों का वितरण का क्या मतलब है कि कौन सी, जैसे प्राकृतिक संसाधन किस भाग में ज़्यादा पाए जाएंगे, कहाँ पे कम पाए जाएंगे, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। तो ये आपके भूभाग या जलवायु किस तरह की है, वहाँ पे ऊंचाई जो है कितनी ऊंचाई पर है, समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर है, कितनी नीचे है, इस तरह से ये सभी जो कारक हैं इन सब पर निर्भर करता है। पृथ्वी पर इन कारकों में विभिन्नता होने के कारण संसाधनों का वितरण असमान है, ठीक है ना। आप देखते हो कि कोयला किसी एक जगह पे पाया जाता है, वायु जो है, जो वायु, वायु वाला है, वायु क्या कहते हैं, पवन ऊर्जा जो है आपका सबसे ज़्यादा आप कहाँ पे यूज कर सकते हो, राजस्थान वाले क्षेत्र में यूज कर सकते हो। इस तरह से क्या है कि जो अलग-अलग इनके भूभाग में, जलवायु में, ऊंचाई में विभिन्नता होती है, इसी वजह से जो है संसाधन जो है अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से पाए जाते हैं। आप देखते हो अरुणाचल प्रदेश में पानी जो है अधिक पाया जाता है, लेकिन राजस्थान में जो जल है वो क्या पाया जाता है, कम पाया जाता है, ठीक है ना। तो इस तरह की चीज़ें जो है यहाँ पे क्या करती हैं, इस पे निर्भर करती हैं जो संसाधनें, संसाधन कहाँ पे ज़्यादा पाए जाएंगे, कहाँ पे कम पाए जाएंगे। प्राकृतिक संसाधनों को विस्तृत रूप से नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधनों में विभाजित किया जाता है। जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो आपका नवीकरणीय हो गया, दूसरा क्या हो गया, अनवीकरणीय। इनके बारे में जो है आप ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये अधिकतर आपके क्वेश्चन में पूछे जाते हैं कि कौन सा आपका नवीकरणीय संसाधन है, अधिकतर एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, तो एग्जाम्पल आप ध्यान दे लीजिएगा। वे संसाधन जो शीघ्रता से नवीकृत अथवा पुनः पूरित हो जाते हैं, यानी कि जो है जैसे आपका सौर ऊर्जा है, आप डेली जो है सूर्य से ये सौर ऊर्जा प्राप्त कर सकते हो, ये ख़त्म नहीं होने वाली है, ठीक है। पवन ऊर्जा आपको हवा मिलती रहती है, ठीक है। जल ऊर्जा आपके पास जल के, जल का भंडार है। वन जो वन हो गए, ये सभी क्या है आपके नवीकरणीय संसाधन है। वन, वन कैसे नवीकरणीय, जैसे आप नए पेड़ लगाते जाओगे तो वन आपके सुरक्षित रहेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से आपके ये सभी क्या है, नवीकरणीय संसाधन है, ये आपके ख़त्म नहीं होने वाले संसाधन हो गए। और अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं, वे संसाधन जिनका भंडार क्या है, सीमित है, और भंडार अगर एक बार समाप्त हो गया तो उसके नवीकृत या थी या फिर पुनः पूरित होने में हजारों वर्ष लग सकते हैं। जैसे आपका कोयला हो गया, ठीक है ना, कोयला, पेट्रोलियम, ये सब क्या है, अनवीकरणीय संसाधन हो गए। क्यों? क्योंकि एक बार ये कोयला, पेट्रोलियम, ये सब प्राकृतिक रूप से तो प्राप्त होते हैं, प्राकृतिक संसाधन है, लेकिन अनवीकरणीय हैं, ठीक है। एक बार ये समाप्त हो जाएंगे तो दोबारा बनने में इनको हजारों वर्ष लग जाते हैं, ठीक है। प्राकृतिक गैस, ये सभी क्या है आपके अनवीकरणीय संसाधन है। अब देखते हैं मानव निर्मित संसाधन। मानव निर्मित संसाधन का मतलब है जो भी आपके प्राकृतिक पदार्थ होते हैं वो तब संसाधन बन जाते हैं जब उनका मूल रूप बदल दिया जाता है। जैसे कि लौह अयस्क, मैंने कहा ना ज़मीन से आप क्या निकालोगे, अगर आप लोहा ज़मीन से, ज़मीन के अंदर से खनन करके लोहा निकाल रहे हो तो वो उस समय तक संसाधन नहीं था जब तक लो, लोगों ने उसे लोहा बनाना नहीं सीखा था। तो लौह अयस्क लिखा है ना, अयस्क का मतलब लोहे के साथ साथ उसमें और भी चीज़ें मिली हुई होती हैं तो उसको अयस्क बोला जाता है, ठीक है। तो अब देखिए, अब उससे जो है उस जो और अन्य चीज़ें मिली थी उसको अलग करके, ठीक है, लोहे को क्या कर लिया हमने, अलग कर लिया, तो उसे लोहा बना लिया। अब जब लोहा हमें मिल गया तो लोहे से हमने तलवारें बनाई, जमी जो है ढेर सारे अपने अभी वर्तमान समय में क्या कार्य बना रहे हैं, ठीक है ना, बहुत सारी चीज़ें बना रहे हैं हम लोग, डेस्क बेंच बना रहे हैं, पंखे बना रहे हैं, सब कुछ चीज़ें आप क्या बना रहे हो, लोहे से बना रहे हो। प्रौद्योगिकी क्या है, यानी कि जो टेक्नोलॉजी है वो भी एक मानव निर्मित संसाधन है, ठीक है। तो जितनी भी चीज़ें आप बना रहे हो, जितनी आप चीज़ें अपने सुविधा के लिए देखते हो, जैसे पंखा, कूलर, ये सब चीज़ें जो हो गई, या फिर जहाज़ हो गया, गाड़ी हो गया, ये सब क्या है आपके मानव निर्मित संसाधन है। मानव ने जिसको बनाया है वो सभी मानव निर्मित संसाधन है, ठीक है। यानी कि प्राकृतिक रूप से चीज़ें मनुष्य ने प्राप्त की, उसके बाद प्रौद्योगिकी की सहायता से उसको अपने लिए एक संसाधन के रूप में बना लिया, तो वो सभी क्या हो गया, मानव निर्मित संसाधन। और जो टेक्नोलॉजी है ये भी किसने बनाई है, ये भी जो है मानव ने ही बनाई है, ठीक है। अब देखिए अगला जो है आपका मानव संसाधन। मानव निर्मित संसाधन का मतलब था कोई भी प्राकृतिक चीज़ होती है उसको हम अपने उपयोग के लिए बना लेते हैं तो वो आपका मानव निर्मित संसाधन होता है। और ये मानव संसाधन अलग है, मानव निर्मित संसाधन अलग है, ठीक है। मानव संसाधन क्या होता है? मानव संसाधन से तात्पर्य लोगों की संख्या और योग्यता, ठीक है। और योग्यता भी किस तरीके की, अगर आपकी मानसिक योग्यता और शारीरिक योग्यता है तो इससे इसका मतलब होता है, ठीक है, कि लोग आपके किसी देश में कितने ज़्यादा लोग हैं और उनकी क्या योग्यता है, वो योग्य है कि नहीं है। अगर योग्य नहीं है तो वो मानव संसाधन नहीं होंगे। मानव संसाधन का मतलब व्यक्ति से है, ठीक है, जो आपका व्यक्ति होता है वही आपका मानव संसाधन है। यदि वो क्या है, पढ़ा लिखा है और योग्य है तब वो मानव संसाधन है। अगर पढ़ा लिखा नहीं है, शारीरिक रूप से कमज़ोर है, मानसिक रूप से कमज़ोर है, तो वो मानव संसाधन नहीं है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना। मानव संसाधन का मतलब मनुष्य से ही है। मनुष्य क्या है, मनुष्य एक विशिष्ट प्रकार का संसाधन है यदि उसमें जो है मानसिक और शारीरिक योग्यता है तो, ठीक है, अगर नहीं है तो नहीं। अब देखिए यहाँ पे मेन पॉइंट यहाँ पे लिखा है, शिक्षा और स्वास्थ्य लोगों को बहुमूल्य संसाधन बनाने में मदद करते हैं, ठीक है ना। यानी कि किसी भी व्यक्ति का मानव संसाधन बनने के लिए वो अपने देश के लिए, अपने परिवार के लिए कुछ कर पाए, उसके लिए उसके पास शिक्षा भी होनी चाहिए और स्वास्थ्य भी होना चाहिए, ठीक है ना। शिक्षा और स्वास्थ्य दोनों चीज़ होना चाहिए, ओके। तो इसी से जो है व्यक्ति क्या बनता है, एक मानव संसाधन बनता है। तो ये पॉइंट आप याद रखना, शिक्षा और स्वास्थ्य ही लोगों को बहुमूल्य संसाधन बनाने में मदद करते हैं। लोग ही एक राष्ट्र के सबसे बड़े संसाधन होते हैं, ठीक है ना। कोई भी पेट्रोलियम, कोयला ये सब नहीं, अगर जो है वहाँ के लोग जो है क्या है, काबिल नहीं है तो किसी भी राष्ट्र का कितना भी बड़ा संसाधन होगा, कोयला, पेट्रोलियम, कोई और देश के लोग आकर के उस पर कब्जा कर लेंगे, ठीक है ना। तो लोग ही क्या होते हैं, लोग ही किसी राष्ट्र के बड़े संसाधन होते हैं, इन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, मानव संसाधन कहते हैं। अगर उसके पास शिक्षा है और स्वास्थ्य है तो। अन्य संसाधनों की ही भांति जो मानव संसाधन है ये विश्व में समान रूप से वितरित नहीं है, ठीक है। विश्व में समान रूप से मानव संसाधन भी वितरित नहीं है। आप देखते हो कि किसी राष्ट्र में जो है ज़्यादा व्यक्ति होते हैं, ठीक है, जैसे भारत की जनसंख्या इस समय विश्व में सबसे अधिक हो गई है, ठीक है, और किसी देश में जो है बहुत कम व्यक्ति होते हैं। अपने शैक्षिक स्तर, आयु और लिंग में वे एक दूसरे से भिन्न हैं, यानी कि अलग-अलग देशों में जो है शैक्षिक स्तर भी अलग है। लोगों की आयु, आप चीन में देखते हो कि वहाँ पे बूढ़े लोगों की संख्या ज़्यादा है और भारत में जवान लोगों की संख्या ज़्यादा है। लिंग में भी वो दूसरे से क्या है, भिन्न है। उनकी संख्या और लक्षण भी बदलते रहते हैं, यानी कि मानव की संख्या जो है और लक्षण भी बदलते रहते हैं। पहले चीन में जो है सबसे ज़्यादा जनसंख्या थी, अब वर्तमान में भारत में है। ओके, भारत सरकार के अधीन एक मानव संसाधन मंत्रालय है, तो मानव संसाधन मंत्रालय भी एक वर्तमान में है, ठीक है, ह्यूमन रिसोर्स जो है मिनिस्ट्री करके है। 1985 में इस मंत्रालय का निर्माण लोगों के कौशल को बढ़ाने के लिए किया गया था, यानी कि जो व्यक्ति हैं उनको मानव संसाधन बनाने के लिए एक मंत्रालय बनाया गया था 1985 में, मानव संसाधन मंत्रालय, ताकि व्यक्तियों का कौशल बढ़ाया जा सके, यानी कि उनकी स्किल में सुधार करके उनको एक मानव संसाधन बनाया जा सके, ताकि वो देश के लिए, अपने परिवार के लिए कुछ कर सकें। अधिक संसाधनों के निर्माण में समर्थ होने के लिए लोगों के कौशल में सुधार करना, ठीक है, या अधिक संसाधनों के निर्माण तभी होगा जब व्यक्ति जो है, व्यक्ति के अंतर्गत, व्यक्ति के अंदर स्किल होगी, यानी कि कोई ना कोई कौशल होगा तभी वो संसाधनों का निर्माण कर पाएगा, ठीक है ना। संसाधनों का निर्माण व्यक्ति तब कर पाएगा जब उसके अंदर कोई स्किल होगी, कोई कौशल होगा। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि अधिक संसाधनों के निर्माण में समर्थ होने के लिए लोगों के कौशल में क्या करना होगा, सुधार करना ही क्या कहलाता है, मानव संसाधन विकास कहलाता है, ठीक है ना। मानव संसाधन विकास क्या है कि व्यक्ति जो है और संसाधनों का निर्माण कर सके, इसके लिए उसको स्किल जो है प्रदान किया जाए। ओके, आगे देखते हैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। ये एक कार्यक्रम है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, लोगों का कौशल बढ़ाने के लिए ये स्टार्ट किया गया था 2015 में। एक करोड़ भारतीय युवाओं को 2016 से 2020 तक प्रशिक्षित करने के उद्देश्य से ये प्रारंभ किया गया था। तो ये योजना भी आपसे स्टार्ट पूछी जा सकती है कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब प्रारंभ की गई थी, तो 2015 में स्टार्ट की गई थी, ठीक है ना, व्यक्तियों के कौशल में विकास करने के लिए, उनको मानव संसाधन बनाने के लिए। अब हम लोग देखते हैं संसाधनों का संरक्षण। तो अगर आपके पास कोई संसाधन है तो उसको आप किस तरह से बचाओगे, उसका संरक्षण कैसे करोगे।
संसाधनों का सफलतापूर्वक उपयोग करना और उन्हें नवीकरण के लिए समय देना, यानी कि आप जो है सतर्कतापूर्वक किसी भी संसाधन जो आपके पास उपलब्ध है उसका सतर्कतापूर्वक उपयोग करो और वो संसाधन फिर से जो है बने, उसके लिए आप समय दो, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आप अंधाधुंध तरीके से किसी भी संसाधन को यूज कर लो और वो ख़त्म हो जाए, नहीं, आप धीरे धीरे यूज करो ताकि उस वो जो है धीरे धीरे बनता भी रहे जितना आप यूज कर रहे हो। ये जो है क्या कहलाता है आपका संसाधन संरक्षण कहलाता है, ठीक है। संसाधनों का सावधानीपूर्वक उपयोग, हम लोग क्या करें कि संसाधनों का सावधानीपूर्वक उपयोग करें ताकि वर्तमान पीढ़ी की जो आवश्यकताएं हैं वो तो पूरी हों, इसके साथ साथ भविष्य की जो पीढ़ी है उनकी भी आवश्यकताएं पूरी होती रहे। ऐसा नहीं कि हम आज ही सारा यूज कर लें वर्तमान में और भविष्य के लिए कुछ भी ना बचे, तब जो है इसे हम लोग सतत पोषण विकास नहीं कहेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट Topic है ये वाला, ये ठीक है ना, ये हमेशा आपसे पूछा जाता है, ये आप ध्यान रखना कि हम संसाधनों का इतने सावधानीपूर्वक उपयोग करें ताकि जो है वर्तमान समय की आवश्यकताएं भी पूरी हो जाए और जो भविष्य की पीढ़ियां हैं उनकी भी आवश्यकताएं पूरी हो सकें, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, सतत पोषणीय विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना। संसाधनों के संरक्षण के अनेक तरीके हैं, कौन-कौन से देखें। प्रत्येक व्यक्ति उपभोग को कम कर सकता है, ठीक है, यानी कि जितना चीज़ का वो उपभोग कर रहा है उसको थोड़ा सा कम कर ले। वस्तुओं का पुनः चक्रण यानी कि किसी भी चीज़ का रिसाइकलिंग किया जाए, ठीक है। अभी वर्तमान में आप बहुत चीज़ों की प्लास्टिक का रिसाइकल करना या फिर आप हर चीज़ का जो है रिसाइकलिंग का उपयोग किया जा रहा है और पुनः उपयोग किसी भी चीज़ का फिर से हम उसका यूज कर सकें, ठीक है ना। एक बार खर, एक बार यूज कर लिया तो उसको जो है फेंक नहीं देना है, उसको हमें फिर से यूज करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें कर कर के हम लोग क्या कर, कर सकते हैं, संसाधनों का संरक्षण कर सकते हैं। अपने उपभोग को कम करके, देखिए पॉइंट्स होंगे, अगर आपसे पूछा जाएगा कि संसाधन संरक्षण के कौन-कौन से तरीके हैं, चार आपको दे देगा, ठीक है, उनमें से आपका पूछ लेगा कि कौन-कौन से हैं, तो A B C, A B, A B C D चारों, या फिर इस तरह से पूछता है। आप, आप सभी जानते हो अगर आपने paper देखा होगा तो। तो आप देखेंगे कि संसाधन संरक्षण के तरीके में व्यक्ति अपने उपभोग को कम करके, ठीक है, वस्तुओं का पुनः चक्रण करके और वस्तुओं को पुनः उपयोग करके, ये तीन चीज़ें आप ध्यान रखना संसाधन संरक्षण के तरीके में। ओके, तो ये हमारा जो है आज का क्लास था। उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें पसंद आई होंगी, तो आप वीडियो लाइक करेंगे और आप कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा अगर आप लास्ट तक यहाँ तक देख रहे हो, ठीक है। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने नहीं किया हो, और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा जो CTET 2nd paper की तैयारी कर रहे हो। वीडियो को देखने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।